Hello friends, Mayapuri news day के प्रोग्राम वीकेंड एंटरटेनमेंट में आपका स्वागत है। मैं हूं सिमरन। आइए देखते हैं इस हफ्ते की एंटरटेनमेंट न्यूज फटाफट। shamshera में ranbir kapoor.
फिल्म shamshera में रणबीर का किरदार पहले से काफी अलग होगा। ranbir kapoor ने बताया है कि वास्तव में ये किरदार काफी आक्रामक, तीव्र और गुस्सैल है। 18वीं सदी पर बेस्ड इस फिल्म में ranbir kapoor डकैत के किरदार में नजर आएंगे।
नाराज हीरोइन ने शेयर की हॉट तस्वीरें।
Demi Lovato Nick Jonas की अच्छी दोस्त हैं। priyanka chopra पिछले काफी समय से सिंगर Nick Jonas को डेट कर रही हैं। जब Nick Jonas और मॉडल ओलिविया का ब्रेकअप हुआ तो डेमी को लगा कि निक उनके पास आएंगे और दोनों डेट करेंगे, लेकिन डेमी की उम्मीदों पर पानी फेरते हुए प्रियंका बीच में आ गई। इससे नाराज होकर डेमी ने निक को सोशल मीडिया से भी अनफॉलो कर दिया है।
न्यूड सीन के रीटेक लेता रहा डायरेक्टर।
सैक्रेड गेम्स में एक सीन है। इस सीन में kubra रोते हुए नवाज के सामने खुद को निर्वस्त्र करती नजर आती हैं। एक्ट्रेस ने बताया कि जब वो सीन शूट हो रहा था तब डायरेक्टर अनुराग कश्यप बार बार रीटेक ले रहे थे। वो मेरे पास आकर कहने लगी कि मैं तुम्हें कई बार ये करने को कह रहा हूँ, बस एक बार और। 7 बार शॉट देने के बाद उस सीन की शूटिंग पूरी हुई।
टॉपलेस हो करवाया photoshoot.
Hollywood actress Bella Thorne ने हाल ही में topless photoshoot करवाया है। इसकी एक तस्वीर उन्होंने इंस्टा पर शेयर किया है जिसमें वो टॉपलेस होकर हाथों से अपने प्राइवेट पार्ट्स ढकती नजर आ रही हैं। तस्वीर के साथ उन्होंने कैप्शन दिया है, I love you.
Salman ने आयुष को दिया धक्का।
Ayush Sharma training के दिनों को याद करते हुए बताते हैं कि सलमान भाई ने मुझे रेत के टीले के ऊपर से धक्का दे दिया। जब वो फिर से ऊपर पहुंचे तो सलमान ने आयुष को फिर से धक्का दे दिया। आयुष को एहसास हुआ कि सलमान चाहते थे कि मैं समझूं कि कैसे लुढ़कना है।
alia bhatt ने दी नई जिंदगी।
आलिया की जो भी चीज़ें नीलाम हुई हैं उससे जो भी पैसे इकट्ठे हुए उन्हें karnataka के किकेरी गांव के 40 परिवारों को बिजली देने के लिए इस्तेमाल किया गया है। आलिया के इस नेक काम में बंगलुरु की एक संस्था ने भी मदद की है। उन्होंने गरीब परिवारों की मदद के लिए अपनी कुछ पसंदीदा चीज़ों की नीलामी करने का फैसला किया था।
naga sadhu saif ali khan.
सैफ अपनी अगली फिल्म की तैयारी में लगे हुए हैं जिसका टाइटल हंटर हो सकता है। ये फिल्म 1780 के समय पर आधारित है और सैफ इस फिल्म में एक naga sadhu के रोल में नजर आएंगे। सैफ ने कहा, फिल्म में मैं कपड़े पहनता हूं, हालांकि मुझे पहनना नहीं चाहिए क्योंकि नागा का मतलब नंगा होता है। फिल्म में मेरा कैरेक्टर एक असफल naga sadhu का है जो बदला लेना चाहता है।
brahmastra से जुड़े नागार्जुन।
साउथ के सुपरस्टार नागार्जुन brahmastra की शूटिंग के लिए बुल्गारिया पहुंच गए हैं। वहां वो ranbir kapoor, alia bhatt और फिल्म के डायरेक्टर अयान मुखर्जी के साथ समय बिता रहे हैं। ये फिल्म का दूसरा शेड्यूल है। फिल्म के पहले शेड्यूल की शूटिंग भी बुल्गारिया में ही हुई थी। नागार्जुन फिल्म के दूसरे शेड्यूल से जुड़े हैं।
टमाटर से डरती है कटरीना।
बहुत कम लोग ही जानते हैं कि कैटरीना को टमाटर से बहुत डर लगता है। इसकी वजह से कैटरीना ने टोमेटो केचप का लाखों डॉलर ऐड करने से भी मना कर दिया था। लेकिन कैटरीना प्रोफेशनल एक्टर्स में से एक है। यही वजह थी कि जब फिल्म zindagi na milegi dobara में टोमेटीना फेस्टिवल शूट करना था तो उन्होंने फिल्म की ज़रूरत के हिसाब से सीन शूट करने की हामी भर दी थी।
पॉर्न स्टार ने शेयर की हॉट तस्वीरें।
पॉर्न स्टार mia khalifa इन दिनों अपनी बोल्ड फोटोज से सुर्खियों में छाई हुई हैं। मिया की तस्वीरें इंस्टाग्राम पर तहलका मचा देती हैं और उनकी हर तस्वीर में एक अलग ही मिजाज होता है। मिया बहुत ही सेक्सी पॉर्न स्टार हैं और उनकी सभी तस्वीरों को लोग बहुत पसंद करते हैं। मिया इंस्टाग्राम पर सबसे ज़्यादा एक्टिव पाई जाती हैं।
मॉडल ने टेनिस रैकेट से छिपाए प्राइवेट पार्ट्स।
एक बार फिर से Megan Barton Hanson ने Bold Photoshoot से सोशल मीडिया पर तहलका मचा दिया है। मेगन ब्लैक बिकनी पहने हुए कैमरे के सामने पोज देते हुए नजर आ रही हैं। वहीं कुछ तस्वीरों में मेगन ब्रा को उतारे हुए अपने प्राइवेट पार्ट्स पर रैकेट रखे हुए बोल्ड पोज देते हुए नजर आ रही हैं। उनका लुक फैंस के दिलों में खलबली मचा देने वाला है।
प्रियंका को मिला एक और प्रोजेक्ट।
प्रियंका बहुत जल्द एक अमेरिकन web series में दिखाई देने वाली है। इस web series के लिए प्रियंका का यूएस के सबसे बड़े प्रोडक्शन हाउसों में से एक के साथ बातचीत चल रही है। इस web series को दुनिया के सबसे बड़े ऑनलाइन स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया जाएगा।
पंगा लेने को तैयार है कंगना।
kangana ranaut जल्द ही अश्विनी अय्यर तिवारी की स्पोर्ट्स ड्रामा में नजर आने वाली हैं। कंगना की इस फिल्म का नाम पंगा होगा। हाल ही में अश्विनी और कंगना ने एक दूसरे से मुलाकात भी की थी। फिल्म की कहानी कबड्डी की पृष्ठभूमि पर बनने वाली है। यही वजह है कि फिल्म का नाम पंगा रखा गया है।
हॉट पॉज देती बेनाफ्शा सुनावाला।
बेनफ्शा सूनावाला अक्सर अपनी हॉट तस्वीरों की वजह से सुर्खियों में रहती हैं। हाल ही में उन्होंने इंस्टा पर अपनी कुछ तस्वीरें शेयर की हैं जिसमें वो बेहद ही बोल्ड अंदाज में दिख रही हैं। दरअसल वो इन दिनों हॉलीडे एंजॉय कर रही हैं। बेनफ्शा MTV channel पर वीडियो जॉकी हैं। उनके इंस्टाग्राम के फॉलोअर्स को देखने से ये कहा जा सकता है कि अब उनका फेम किसी का मोहताज नहीं है।
मलाइका ने कैंसिल किया शो।
मलाइका को एक फैशन इवेंट में परफॉर्मेंस देने के लिए ऑस्ट्रेलिया जाना था। यहाँ मलाइका को डांस नंबर पर परफॉर्मेंस भी देनी थी। मलाइका अरोड़ा ऑस्ट्रेलिया जाने और अपनी परफॉर्मेंस के लिए तैयार थी, लेकिन एक दिन पहले वादे के मुताबिक ऑर्गेनाइजर ने मलाइका के तय रुपए नहीं दिए। ऑर्गेनाइजर के इस रवैये से नाराज होकर मलाइका ने शो पर जाने से मना कर दिया।
प्रेग्नेंट हुई super model.
Super model Kate Upton pregnant है और पति जस्टिन वेरलैंडर से ये उनका पहला बच्चा होगा। दोनों पिछले साल नवंबर में इटली में शादी के बंधन में बंधे थे। अपटन ने इंस्टाग्राम पर अपनी प्रेगनेंसी का खुलासा किया था। इंस्टाग्राम पर डाली तस्वीर में केट मियामी में बालकनी में लाल सूट और सफेद टॉप में नजर आ रही हैं और इसमें उनका बेबी बम्प भी दिख रहा है।
विराट की एक्स ने बिखेरे जलवे।
Bollywood actress Isabelle Leite team India के कप्तान विराट कोहली को डेट कर चुकी हैं। इजाबेल ने 2014 में कहा था कि वो विराट कोहली को डेट कर चुकी हैं। उन्होंने कहा था, हाँ, हम 2 साल तक रिलेशनशिप में रहे, अब हम अच्छे दोस्त हैं। विराट तो अनुष्का शर्मा से शादी कर चुके हैं, वहीं इजाबेल मॉडलिंग कर रही हैं।
मायापुरी न्यूज़ के प्रोग्राम वीकेंड एंटरटेनमेंट में इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे, देखते रहिए Mayapuri cut.
Get together.